नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि 2019 आने वाली है मार्च फोर्थ को। मैं आपको आज बताऊंगा कि भगवान शिव की पूजा में महाशिवरात्रि के खास अवसर पर शिवलिंग पर आपको क्या अर्पित करना है, क्या अर्पित नहीं करना है, शिवलिंग पर भूल कर भी क्या चीज़ें आपको नहीं चढ़ानी है, इन चीज़ों की चर्चा हम आज करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिए। अगर आप ये चीज़ों को मिस करते हैं तो जो महाशिवरात्रि की पूजा आने वाली है, हो सकता है कि आपकी पूजा निष्फल हो जाए। अगर आप कोई गलती कर बैठते हैं तो आपकी पूजा निष्फल भी हो सकती है। तो हमारे साथ बने रहिए। इन सारी चीज़ों को, एक एक चीज़ों को मैं बताऊंगा कि भगवान शिव पर या शिवलिंग पर क्या चढ़ाना है, क्या नहीं चढ़ाना है और भगवान शिव की पूजा में क्या सावधानियां आपको बरतनी है। तो सीधा हम चलते हैं कि महाशिवरात्रि 2019 का शुभ मुहूर्त क्या है। देखिए, महाशिवरात्रि 2019 का शुभ मुहूर्त फोर्थ मार्च सोमवार, यानी 4 मार्च 2019 सोमवार के दिन इसका शुभ मुहूर्त माना गया है। हिंदू धर्म में सभी देवी देवताओं को प्रसन्न करने या उनकी आराधना करने के लिए विशिष्ट तरीकों का वर्णन उपलब्ध है। कुछ ऐसी सामग्रियां और विधियां होती हैं जो विशिष्ट आराध्य देव को बहुत पसंद होती है। उनकी पूजा में जब आप उन सामग्रियों का इस्तेमाल करते हैं तो मनोवांछित फल आपको मिलता है। इसके साथ साथ कुछ ऐसी सामग्रियां भी होती है जिनका प्रयोग करना उल्टा परिणाम प्रदान कर सकता है। जहां कुछ चीज़ें आराध्य देवी देवताओं को बहुत पसंद आती है, वही कुछ चीज़ें उन्हें नापसंद होती है। तो ऐसे में उन्हें नापसंद चीज़ अर्पित की जाए या उनकी पूजा में उन सामग्रियों का प्रयोग किया जाए तो यह समस्या का कारण बन सकता है। भगवान शिव, जिन्हें भोलेनाथ भी कहा जाता है और विनाशक भी है, जहां वे अपने भक्तों से बहुत जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं और क्रोध के कारण बहुत जल्दी रौद्र रूप भी धारण कर सकते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भगवान शिव को जब भी कोई चीज़ आप अर्पित करते हैं तो क्या आपको सावधानियां रखनी है, क्या चीज़ें आपको अर्पित नहीं करनी है। तो सीधा हम चलते हैं कि भगवान शिव को क्या अर्पित ना करें। सबसे पहली बात, भगवान शिव को कभी भी हल्दी ना चढ़ाएं, ना ही अर्पित करें, ना ही शिवलिंग पर, ना ही भगवान शिव को। अगर आपको हल्दी अर्पित करना ही है तो जो शिवलिंग की वेदी होती है उस पर आप हल्दी लगा सकते हैं। इसके साथ साथ केतकी का फूल शिवलिंग पर कभी ना चढ़ाएं। तुलसी के पत्ते बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी मैं जाता हूँ महाशिवरात्रि में मंदिर में तो मैं देखता हूँ कि भक्तगण तुलसी के पत्ते भी शिवलिंग पर अर्पित करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी भी तुलसी के पत्ते आप शिवलिंग पर अर्पित ना करें, ये वर्जित है। इसके साथ साथ केवड़ा का जल भी शिवलिंग पर अर्पित ना करें।
शिवलिंग पर नारियल अर्पित किया जाता है, लेकिन कभी भी शिवलिंग पर नारियल के पानी से अभिषेक नहीं करना चाहिए, इसका भी आपको ध्यान रखना है। कुमकुम या सिंदूर, यह सौभाग्य का प्रतीक है, जबकि भगवान शिव बैरागी है, इसलिए शिव जी को कभी भी कुमकुम या सिंदूर नहीं चढ़ता है। इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। तो मैंने आपको बताया कि भगवान शिव पर या शिवलिंग पर किन चीज़ों को आप अर्पित ना करें। अगर इन चीज़ों का आप ध्यान रखते हैं तो आपकी पूजा संपूर्ण होगी और आपको शुभ फल मिलेगा। अब भगवान शिव की पूजा की क्या सावधानियां हैं? देखिए, शंख से कभी भी भगवान शिव का अभिषेक ना करें। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव ने शंखचूड़ नाम के असुर का वध किया था और शंख को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है जो भगवान विष्णु का भक्त था। इसीलिए विष्णु भगवान की पूजा में शंख का प्रयोग तो होता है, लेकिन शिव की पूजा में शंख का प्रयोग वर्जित है। तिल यह भगवान विष्णु के मेल से उत्पन्न हुआ है, ऐसा माना जाता है, इसलिए इसे भगवान शिव को नहीं अर्पित किया जाना चाहिए। टूटे हुए चावल, भगवान शिव को कभी भी टूटे हुए चावल नहीं चढ़ाना चाहिए। भगवान शिव को अक्षत यानी साबुत चावल अर्पित करना चाहिए। टूटा हुआ चावल अपूर्ण और अशुद्ध होता है, इसलिए यह शिव जी को नहीं चढ़ता है। इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण बातें हैं, फूल, भोलेनाथ को लाल रंग के फूल नहीं चढ़ाने चाहिए। साथ ही केतकी और केवड़े के फूल भी चढ़ाना वर्जित है। भगवान शिव को सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाने चाहिए, इससे वे बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। लेकिन लाल कमल और लाल कनेर का फूल भगवान शिव को आप चढ़ा सकते हैं। आमतौर पर लाल रंग के फूल चढ़ाना वर्जित है, लेकिन आप लाल कमल और लाल कनेर का फूल चढ़ा सकते हैं। भगवान शिव का सफ़ेद चंदन से ही तिलक करें, लाल या पीले चंदन से इसका तिलक नहीं करना चाहिए, इसका भी आपको ध्यान रखना है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता हूँ कि भगवान शिव पर आपको क्या चढ़ाना है और कैसे जल अर्पित करना है। देखिए, भगवान शिव को जल हमेशा पतली धारा में ही अर्पित करें और धीरे धीरे अर्पित करें। ऐसा नहीं कि लोटा लिया और जल से और पूरे लोटा को भगवान शिव या शिवलिंग के ऊपर उड़ेल दिया, ऐसा नहीं करना है आपको। जब भी आप जल अर्पित करें तो धीरे धीरे पतली धारा में ही आप जल अर्पित करें। बेलपत्र भगवान शिव को बहुत प्रिय होता है और इससे बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाते हैं, तो बेलपत्र आपको अवश्य ही भगवान शिव पर अर्पित करना है। इससे आपकी पूजा पूर्ण होगी। बिना बेलपत्र की पूजा अधूरी मानी जाती है। जब भी आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो निश्चित रूप से आपको बेलपत्र अर्पित करना है। तीन पत्ते वाली जो बेलपत्र होती है, जिसका जो मुलायम भाग होता है, जो स्मूथ भाग होता है, उसको भगवान शिव के ऊपर आपको रखना है।
इसके साथ साथ भांग धतूरे का भी चढ़ावा कर सकते हैं। गन्ने की रस इत्र शिवलिंग पर भी आप चढ़ा सकते हैं। परफ्यूम, जो चंदन की परफ्यूम आती है, वो भी भगवान शिव पर आप लगा सकते हैं या चढ़ा सकते हैं। घी, शहद, दही, दूध, शक्कर, इन चीज़ों को भी आप भगवान शिव के ऊपर अर्पित कर सकते हैं या इसको आप लगा सकते हैं, चढ़ा सकते हैं। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, लोटा। शिव जी पर आप जब भी जल अर्पित करते हैं तो ये ध्यान रखें कि जिस लोटे से आप जल अर्पित करते हैं वो या तो तांबे की होनी चाहिए या पीतल या अष्टधातु के लोटे ही होने चाहिए। कभी भी स्टील या लोहे के लोटे से आप जल अर्पित ना करें, ये गलती आपको नहीं करनी है। तो मैंने आज आपको बताया कि भगवान शिव को Shivaratri, महाशिवरात्रि के अवसर पर क्या आपको अर्पित करनी है, क्या अर्पित नहीं करनी है, शिवलिंग पर क्या चढ़ाना है, क्या नहीं चढ़ाना है। इसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया कि भगवान शिव की पूजा में क्या सावधानियां आपको बरतनी है और क्या इनके पूजा में आपको चढ़ाना है और जल कैसे आप अर्पित करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी महाशिवरात्रि की पूजा पर इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके भगवान शिव की फुल पूर्ण फल की प्राप्ति कर सके। वो कोई गलती ना करे पूजा में, ताकि उन्हें भी पूर्ण फल की प्राप्ति हो सके। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।